Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आलू गोभी की चटपटी और कुरकुरी सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। गोभी की सब्ज़ी वैसे तो हम कई तरीक़ों से बनाते हैं, लेकिन जो आज का ये तरीका है बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो इसको बनाने के लिए मैंने सबसे पहले गोभी लिया है। मैंने यहाँ पर 300 ग्राम गोभी लिया है और इसको मैं इस तरीके से एक एक करके कट करके रख दूँगी। आप चाहें तो चाकू की हेल्प से भी कट कर सकते हैं। और कट करने के बाद आप देखेंगे कि गोभी के फूल एक एक अलग हो चुके हैं और इस तरीके से अब हम डंठल भी यूज़ करेंगे। आप अगर डंठल पसंद नहीं करते हैं तो आप डंठल ना डालें, लेकिन मुझे पसंद है इसीलिए मैं यहाँ पर डंठल का भी यूज़ किया है। आप चाहें तो डंठल को ना डालें। तो इस तरीके से डंठल तोड़ने के बाद उसके साइड में से पत्ते हटाने के बाद हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर देंगे। मैंने यहाँ पर गोभी और गोभी के डंठल और इसमें दो आलू मैंने छीलकर अच्छी तरह से कट कर लिए हैं। आप देख सकते हैं कि मोटा-मोटा कट किए हैं। अब हम लेंगे एक कढ़ाई और अब हम उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच मस्टर्ड ऑयल। और जब मस्टर्ड ऑयल गर्म हो जाएगा तब उसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच हींग और आधा चम्मच मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। और इसी के साथ इसी में ऐड किया है मैंने एक मीडियम साइज़ चॉप करके ऑनियन डाला है। और इन सबको अब हम दो मिनट तक फ्राई करेंगे और दो मिनट बाद अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर को मैंने धोने के बाद मोटा-मोटा ही कट कर लिया है। आप चाहें तो पतला बारीक भी कट कर सकते हैं। अब इसमें ऐड किया है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और मैंने यहाँ एक चम्मच नमक डाला है। अब इन सब मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फ्लेम को अब हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही मैंने यहाँ पर सब्जियाँ डाल दी हैं। सब्जियों में को मैंने अच्छी तरह से एक बार और वॉश कर लिया था और साथ में मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च डाल दी हैं और अब इन सबको अच्छे तरह से मसालों में मिक्स करेंगे। सब्जी को हमें दो मिनट तक इसी तरीके से मिक्स करना है, जिससे मसाले सब्जियों में अच्छी तरह से चारों तरफ मिक्स हो जाएं। देखिए, हमें कहीं पर भी इस तरह से नहीं करना कि कहीं मसाले मिक्स हो गए और कहीं पर हमने छोड़ दिए। मसाले हमें सब्जी में अच्छी तरह से मिक्स करने हैं। और मिक्स करने के बाद अब हम पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर ही गोभी को ढककर पकाएंगे। पाँच मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारी सब्जी ऑलमोस्ट पक चुकी है और अब हम इसमें डालेंगे मसाले। मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला डाला है और साथ ही मैंने यहाँ डाला है कटा हुआ बारीक हरा धनिया और आधा चम्मच अमचूर पाउडर। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अमचूर पाउडर की जगह आप चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं या फिर एक चम्मच नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी कितनी कुरकुरी और कितनी बढ़िया बनी है। देखिए, एकदम खड़ी खड़ी गोभी बनी है और कितनी बढ़िया लग रही है। अगर आपको थोड़ी सी कुरकुरी और चाहिए तो आप फुल मीडियम फ्लेम पर आप ओपनली ही इस सब्ज़ी को पका सकते हैं, जिससे कि ये और थोड़ी सी कुरकुरी हो जाएगी। गोभी को आप इस तरह से मैश करके देख लें, अगर ये सॉफ्ट हो चुकी है तो इसका मतलब हमारी गोभी पक गई है। अगर ये सॉफ्ट नहीं हुई है तो आप इसे दो मिनट के लिए और ढककर पकाने के लिए रख दें। और आप देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया है और बहुत ही आसान तरीके से हमने सब्ज़ी कितनी अच्छे तरीके से तैयार कर ली है। अब दो मिनट के लिए अब हम सब्ज़ी को इस तरह से ढककर पकाएंगे स्लो फ्लेम पर और दो मिनट बाद आप देखेंगे कि सब्ज़ी बिल्कुल पक चुकी है। अब हमारी सब्ज़ी रेडी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए सब्ज़ी का कलर भी कितना अच्छा आया है और गोभी बिल्कुल भी मैश नहीं हुई है, एकदम खड़ी खड़ी गोभी बनी है। तो आप इस तरीके से एक बार सब्ज़ी को बनाकर ज़रूर देखिएगा। ये बहुत ही आसान तरीके से बनाई हुई सब्ज़ी है। देखिए बहुत ही आसान तरीके से बनाने के बाद ये कितनी चटपटी और कितनी टेस्टी बनी है। तो एक बार प्लीज़ इस तरीके से सब्ज़ी को बनाकर ज़रूर देखिए और मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।